जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं इसराइल और हमाज के बीच छड़ी जंग और खतरनाक रूप ले रही है इसराइल के गाजा पट्टी पर किये गए हमलों में अब तक हजारों लोगों की जान जा चुकी है इसे बीच रूप ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि गाजा पर इसराइल की बंबारी कानूनों के खिलाफ है रूप के फॉरेंड मिनिस्टर सरगोई लावरूव ने कहा किस से ऐसी तबाही पैदा होने का खतरा है जो दशकों तक चल सकती है लावरूव की ये टिपनी एक इंटर्वी के दोरान सामने आई जिसमें उनका कहना था इतना ही नहीं इस बाच्वीत के दोरान लावरूव ने चेतामनी देते हुए आगे कहा अगर गाजा को नश्च कर दिया जाता है और बीस लाख निवासियों को निश्कासत कर दिया जाता है तो ये दशकों तक तबाही मचाएगा नकाबंदी के तहट आबादी को बचाने के लिए इसे रोकना और मानुए कारिक्रमों की घोशना करना आवशक है वहीं ये बयान देने के साथ ही रोस ने तदकाल युद्विराम का समर्थन किया लावरोड ने कहा रूस इसराइल के साथ ही संपर्क में हैं हम इसराइल के साथ पूरी तरह से संपर्क में हैं हम एक शांती पूर्ण सामधान कोशनी के आवशक्ता के बारे में संकेत भेज रहे हैं गोरतरब है कि बले ही रूस इस जंग में शांती की बात कर रहा हो लेकिन पिछले कुछ समय से रूस और युक्रेन के बीच भी युद्ध चल रहा है जहांपर कीव ने रूस पर ही पूरे युक्रेन में नागरिकों पर बंबारी करने का आरूप लगाया है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखके रहिए योस 24